जय हिंद एवरीवन। इस वीडियो में टोटल 10 इंपॉर्टेंट current affairs के प्रश्न लिए गए हैं। अगर आपका सपना है वर्दी पहनने का, चाहे आप एसएससी पेपर का तैयारी कर रहे हो, चाहे किसी स्टेट पुलिस पेपर का तैयारी कर रहे हो, चाहे अग्निवीर पेपर का तैयारी कर रहे हो, कोई भी पेपर देने जाओगे तो उसमें current affairs के प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो शाम के टाइम में इस चैनल पर जो current affairs का क्लास होता है ना, उसको आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि 8 से 10 मिनट का वीडियो रहता है और आप लोगों को मैं पूरा 10 प्रश्न जैसे करा देता हूं। अगर किसी और चैनल पर यही 10 वो current affairs का प्रश्न जैसे देखने जाओगे, पढ़ने जाओगे ना, तो आधे घंटे लग जाएंगे, 1 घंटे लग जाएंगे। तो इसलिए शाम का जो current affairs का क्लास हो रहा है उसको आप लोगों को करते रहना है। और यकीन मानो, अगर आप लोग लगातार क्लास करते रहोगे ना, बस वीडियो देखते रहोगे ना, तो आप लोगों को मैं पूरा याद करा दूंगा। अभी मैं जितना भी current affairs का प्रश्न आप लोग के सामने ला चुका हूँ, आप लोग देख चुके हो, तो कल मैं उसका रिवीजन करा दूंगा। तो पिछला वाला आप लोग एक बार और वीडियो देख लेना, जितना भी current affairs का है, ठीक है ना। जो भी 20-30 प्रश्न, जो भी प्रश्न बनेंगे मैं कल रिवीजन करा दूंगा, ठीक है ना। जब बार बार ये प्रश्न आपके सामने आएंगे तो वैसे याद हो जाएंगे। आपका सबसे पहला प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुधा मूर्ति को किस सदन के लिए नॉमिनेट किया है? हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुधा मूर्ति को किस सदन के लिए नॉमिनेट किया है? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद। तो इसका राइट आंसर राज्यसभा हो जाएगा, ठीक है ना। राज्यसभा is right answer. हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुधा मूर्ति को किस सदन के लिए नॉमिनेट किया है? तो राज्यसभा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि किस राज्य द्वारा किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकार समर्थित ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकार समर्थित ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? केरल, कर्नाटक, राजस्थान और आंध्र प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर केरल हो जाएगा, ठीक है ना। Kerala is right answer, Kerala इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत और किस देश की नौसेना के मध्य समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण 2024 आयोजित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना। ये आप लोगों को पता होना ही चाहिए कि भारत और किस देश की नौसेना के मध्य समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण 2024 आयोजित किया गया। श्रीलंका, म्यांमार, मालदीव और मलेशिया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका मलेशिया हो जाएगा, ठीक है ना। भारत और किस देश की नौसेना के मध्य समुद्री अभ्यास लक्ष्मण समुद्र लक्ष्मण 2024 आयोजित किया गया? तो इसका राइट आंसर मलेशिया हो जाएगा, ठीक है ना। Malaysia is right answer, most important है। अगर आप लोग को ये जहां भी दिखेगा ना तो उसको गलती नहीं करना है। भारत और किस देश की नौसेना के मध्य समुद्री अभ्यास लक्ष्मण समुद्र लक्ष्मण 2024 आयोजित किया गया? तो भारत और किस देश के बीच? तो मलेशिया के नौसेना के बीच, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सुरंग किस राज्य में बनाई गई है? तो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सुरंग किस राज्य में बनाई गई है? बिहार, झारखंड, नीचे दिया है पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सुरंग किस राज्य में बनाई गई है? इसका राइट आंसर पश्चिम बंगाल हो जाएगा, ठीक है ना। Paschim Bengal is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश पुलिस ने ऑपरेशन कामधेनु शुरू किया? दिल्ली और जम्मू कश्मीर, हरियाणा और गोवा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब भी आ जाएगा ना पुलिस ने ऑपरेशन कामधेनु शुरू किया तो वो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, कामधेनु से रिलेटेड पूछेगा ना, तो आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा। जम्मू कश्मीर इसका राइट आंसर हो जाएगा। कल सुबह में सात बजे आप लोगों का मैं पूरा जीके जीएस का रिवीजन कराऊंगा, उसमें कम से कम 120 जीके जीएस के प्रश्न रहेंगे, तो आप लोगों को पुराना वाला रिवीजन कर लेना है। अगर पुराना वाला कॉपी में नहीं लिखे हो ना तो आप लोग मेरे एप्लीकेशन में चले जाना। मेरा एप्लीकेशन Nilesh Defence Carrier के नाम से है। जब आप लोग प्ले स्टोर से मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो उसमें फ्री कंटेंट वाले में जाओगे तो वहाँ पर आप लोगों को पुराना पीडीएफ देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग जैसे एक बार रिवीजन कर लेना, ठीक है ना। हाल ही में नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश कौन सा बन गया है? तो हाल ही में नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश कौन सा बन गया है? पेरिस, स्वीडन, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर स्वीडन हो जाएगा, ठीक है ना। हाल ही में नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश कौन सा बन गया है? तो स्वीडन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सी डिफेंसर्स 2024 अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के तटरक्षक बल के साथ किया गया? तो सी डिफेंडर्स 2024 भारत का आयोजन 2024 अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के तटरक्षक बल के साथ किया गया? तो सी डिफेंडर्स 2024 अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के तटरक्षक बल के साथ किया गया? ऑस्ट्रेलिया, जापान, श्रीलंका और अमेरिका।
इसका राइट आंसर अमेरिका हो जाएगा। America is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में हाल ही में किसने मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब जीता है? तो हाल ही में किसने मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब जीता है? सुनील शेट्टी और यास्मीन जैतून और क्रिस्टीना पिजकोवा और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्रिस्टीना पिजकोवा हो जाएगा, ठीक है ना। हाल ही में किसने मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब जीता है? तो Kristina Pliskova is right answer. इसको आप लोग इंपॉर्टेंट कर लेना, ठीक है ना, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हाल ही में कौन पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं? तो हाल ही में कौन पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं? महमूद खान, आसिफ अली जरदारी, आरिफ अलवी और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका आसी आसिफ आसिफ अली जरदारी हो जाएगा, ठीक है ना। हाल ही में कौन पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं? तो ये जो आसिफ अली जरदारी है ना, ये पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं। आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है कि वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? अभी मैं आप लोग को जो दस गो प्रश्न कराया हूँ ना, अगर आप लोग किसी और चैनल से पढ़ोगे ना तो ये दसों इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न तो एक साथ वो लोग नहीं बताएंगे, और बताएंगे भी ना तो कम से कम आधे घंटे से एक घंटे का टाइम आप लोगों का ले लेंगे। लेकिन यहाँ पर आप आप लोग का खुद देखो कितना टाइम में सारा कुछ हो गया। वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? मनसुख एवं मंडवारिया, अर्जुन राम मेघवाल, नरेंद्र सिंह तोमर, थावरचंद गहलोत। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर नरेंद्र सिंह तोमर हो जाएगा। वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर है, ठीक है ना। अभी आप लोगों के दस प्रश्न समाप्त हो चुके हैं। इन दस प्रश्नों में से आपका कितना प्रश्न सही हुआ है ईमानदारी पूर्वक से कमेंट करके बताना, ठीक है ना। तो मिलते हैं सुबह में। जय हिंद, वंदे मातरम।